Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप लोग सभी कोई अच्छे होंगे। आज हम लोग class 10th का इंग्लिश की बुक First Flight का चैप्टर नंबर 3 का एक Important Question और उसका आंसर पढ़ने वाले हैं। And the chapter is Two Stories about Flying. ये हमारा chapter Two Stories about Flying, इसमें हमें दो पार्ट पढ़ने हैं, part 1 his First Flight and part 2 the black aeroplane. तो ये फर्स्ट पार्ट जो है his First Flight का क्वेश्चन को इसमें लिया गया है। Question is describe how the young seagull made his first flight. ठीक है, आपको डिस्क्राइब करने बोल रहा है, वर्णन करने बोल रहा है। कहने का मतलब क्या है, ये लॉन्ग क्वेश्चन आंसर है। ठीक है, इसमें आपको वर्णन करना है कि यंग सीगुल कैसे अपनी पहली उड़ान भरा। ठीक है, कैसे यंग सीगुल ने मेड हिज First Flight यानी पहली उड़ान भरी। ठीक है, कैसा उसने प्रयास किया, कैसे वो पहली अपनी उड़ान उड़ा, यही आपको वर्णन करना है कि वो क्या कंडीशन था, वो क्या परिस्थितियाँ थी जिसकी वजह से यंग सीगुल उड़ान भरता है। ठीक है, आप लोगों ने चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको ये पता होगा कि यंग सीगुल जो है बहुत ही डरता था, वो उड़ने से बहुत ही ज़्यादा, ठीक है, he was afraid of flying, वो बहुत ज़्यादा मतलब डर खाता था कि कहीं मेरे पंख सपोर्ट नहीं करेंगे, मैं गिर जाऊंगा, मर जाऊंगा, कुछ इस प्रकार से वो थिंकिंग रखता था और काफ़ी भय खाता था। ठीक है, तो वही हमें बताना है कि आखिर क्या हुआ, ये वजह थी, क्या हुआ जिसके चलते यंग सीगुल अपनी पहली उड़ान भरता है। ठीक है, so let's start the answer. The young seagull was hungry. सबसे पहले स्टार्टिंग में ही हमने चैप्टर में देखा था कि यंग सीगुल वो जो है हंग्री था। ठीक है, and alone in his ledge, और अपने जो उसका लेज था जहाँ पर वे लोग रहते थे एक पहाड़ के खो में, तो वे अकेले था। रीज़न क्या था उसका अकेले रहने का? His two brothers and his sister, ठीक है, उसके दो भाई थे और एक बहन भी थी। ये लोग क्या हुए थे, और उसके मम्मी पापा भी had flown away the day before. ये लोग क्या हुआ था, एक दिन पहले ही जो है वहाँ से मतलब उड़ गए थे अपना दाना पानी के लिए। अब यहाँ जैसे ये समुद्र की बात हो रही है, क्योंकि समुद्र में पहाड़ रहता है जो, और उसी पहाड़ के खो में ये लोग रहते थे। ठीक है, ये सीगुल पक्षी हमारे जैसे इधर कोई, अ, पेड़ वगैरह के पक्षी नहीं थे जो इस पेड़ से दूसरे पेड़ में चले गए या गांव घर में कहीं भी घूम लिए, खेत उत में अपना दाना पानी पा लिए। इन लोग को क्या होता था, अपने खाने पीने का प्रबंध करने के लिए बहुत लंबी लंबी उड़ान भरनी पड़ती है। ठीक है, नहीं तो सोचिए उतना विशाल समुद्र को पार करना क्या पॉसिबल है, नहीं है। तो ये लोग सोचिए समुद्र वगैरह को भी पार करते हैं। ठीक है, had flown away the day before, तो उसी प्रकार से उसके दोनों भाई, उसकी बहन और उसकी मम्मी पापा वो एक दिन पहले ही उड़ान भर चुके थे।
और ये अकेले अपने लेज में था। But he had been afraid to fly, लेकिन वो बहुत भय खाता था उड़ान भरने से। When he went to the edge of the ledge, और जब भी वो कभी उस लेज के एज में, ठीक है, एज मीन्स होता है किनारा, ठीक है, एज मीन्स होता है किनारा, जब भी वो अपने उस खो के किनारे पर जाता यानी पहाड़ की चोटी पर जाता, तो क्या होता था, and attempted to flap his wings, और कोशिश करता, ठीक है, प्रयास करता, मैंने ऐसा सोचता कि वो अपने पंख फड़फड़ाएगा, लेकिन क्या होता था, ही बिकेम अफ्रेड, ठीक है, अफ्रेड मीन्स होता है डरना, वो डर जाता था, ठीक है। यंग सीगुल जो है वो सोचता था कि मेरे पंख जो है सपोर्ट नहीं करेंगे उड़ान भरने में, ठीक है, एक्चुअली सपोर्ट करते उसके पंख, लेकिन वो डरता ही इतना था कि वो उड़ान भरने की कोशिश ही नहीं करता था, ठीक है, ही बिकेम अफ्रेड। तो ही वॉज वेरी हंग्री, वो तो भूखा था ही, हमने देखा दो दिन से वो कुछ खाया पिया नहीं था, बहुत ही ज़्यादा उसको भूख लगी हुई थी। When he saw his mother, तभी जो है उसकी जो भाई बहन मम्मी पापा ये सब आ जाते हैं उड़ान भर के, अपना दाना पानी जो भी मछली उछली चारा वगैरह जो भी मिलता है उसे लेकर आ जाते हैं। तो फिर वो क्या देखता है, when he saw his mother, उसकी मम्मी को देखता है वो tearing at a piece of fish, कि एक मछली के टुकड़े को बहुत मतलब अजीब तरीके से वो फाड़ रही है, ठीक है, और इस प्रकार से फाड़ रही है कि उस प्रकार से फाड़ के मछली को चीर के खाना इस यंग सीगुल को बड़ा पसंद आता था, ठीक है, उस तरीके से खाना जिस प्रकार से वो खाता था उसी प्रकार से मम्मी भी उस डॉग फिश को, ठीक है, वो डॉग फिश था तो उसे वो फाड़ के उसे दिखा रही है, मतलब क्या, दैट मीन्स वो उसे एक तरह से बोलिए तो ललचाने की कोशिश कर रही है। He cried begging her to bring him some food, ठीक है, तो वो ज़ोर से चिल्लाया, क्राइड बेगिंग, ठीक है, वो मांग रहा है, ठीक है, उससे क्या चीज़ कि मुझे कुछ सम फूड, कुछ खाना दे दो, कुछ मछली दे दो, ऐसे करके वो चिल्लाता है young seagull. She picked up a piece of the fish, और उसकी मम्मी क्या करती है, वो एक मछली का टुकड़ा उठाती है, and flew and flew across to him with it, और उसके चारों ओर उड़ान भरने लगते हैं, उस मछली के टुकड़े को अपने चोंच में दबाए हुए है, ठीक है, और उसके चारों ओर घूम रही है। सपोज जैसे ये मान लो यंग सीगुल है और ये उसकी मम्मी है, इसके चोंच में जो है आपका फिश भी है, ठीक है, और इसी फिश को वो चोंच में अपने दबाए हुए है और इसके चारों ओर ऐसे ऐसे करके राउंड मार रही है, ठीक है, लेकिन इसके नज़दीक नहीं जा रही है, ठीक है, ये यंग सीगुल है, इसके नज़दीक में नहीं जा रही है और उसके चारों ओर उड़ान भर रही है उसकी मम्मी, ठीक है, उस मछली को पीस को अपनी चोंच में दबाए हुए। फिर क्या होता है, <clears throat> वो बहुत ज़्यादा माने आकर्षित हो जाता है उस फिश की ओर और ही लीन्ड आउट ईगरली, ठीक है, पूरे उत्सुकता से वो आगे की ओर झुकता है, ठीक है, भूख तो लगी हुई थी, दूसरा उसे लालच भी आ रहा था उस मछली को देखकर, trying to get nearer to her, ठीक है, वो उत्सुकता बस आगे की ओर झुकता है, ठीक है, जिससे कि वो अपने मम्मी के पास, उस मछली के पास पहुँच सके। लेकिन क्या होता है, when she was just opposite to him she halted. अब उसकी मम्मी क्या करती है, वो जस्ट उसके अपोजिट में है, ठीक है, सपोज मान लीजिए यही, अ, पहाड़ की आपकी चोटी है और यहाँ पर आपका यंग सीगुल है और यहाँ पर उसकी मम्मी एकदम जस्ट अपोजिट में उड़ रही है, ठीक है, एकदम किनारे में। तो इस तरह से एकदम पास में आ गई है और यहीं से क्या होता है, जैसे ही वो उसकी मम्मी उसके अपोजिट डायरेक्शन में आ जाती है, ठीक है, ये देखिए अपोजिट डायरेक्शन है ये दोनों, तो जैसे ही वहाँ पर आती है ये क्या करता है, maddened by hungry he dived at the fish. Young seagull क्या करता है, इस पहाड़ की चोटी से मछली की ओर डाइव लगा देता है, ठीक है, पहाड़ का चोटी से जो है यंग सीगुल मछली की ओर डाइव लगा देता है। And with a loud scream he fell into space, और ज़ोर से चीखता है, ठीक है, क्योंकि वो मछली के पास तो नहीं पहुँच पाता है, बल्कि वो माने हवा में, <laughs> क्या बोले, उड़ान भरना शुरू कर देता है, वो हवा में आ जाता है, उड़ान नहीं भर रहा था लेकिन हवा में वो गिरने लगता है। Fell into the space. He flapped his wings, और तभी क्या होता है, जब वो गिरेगा तो जाहिर सी बात है वो तो अपने पंख फड़फड़ाएगा ही। हम लोग भी जैसे ऊंचाई से कूदते हैं या गिरते हैं तो देखिएगा हमारे भी हाथ पाँव मतलब, अ, हरकत करने लगते हैं, तो सेम उसी प्रकार से वो भी अपने पंखों को फड़फड़ाता है एंड सोर्ड अपवर्ड्स। तो जैसे ही वो पंखों को फड़फड़ाता है तो वो अपवर्ड डायरेक्शन में, यानी अपवर्ड मीन्स होता है ऊपर, तो वो ऊपर की ओर जाने लगता है, ठीक है। और ये प्रक्रिया जो है कई बार होती है, ठीक है। वो जैसे क्योंकि वो पहली बार उड़ा, उड़ान भर रहा था और उसके पंख जो है वो माने थक भी रहा था, ठीक है, क्योंकि वो पहली बार ऐसी उड़ान भर रहा था, उसे आइडिया नहीं था। तो जैसे वो एक दो बार फड़फड़ाता वो ऊपर की ओर जाने लगता और उसके बाद फिर, अ, स्टॉप कर देता तो फिर वो नीचे की ओर गिरने लगता, फिर फड़फड़ाता, फिर नीचे की ओर गिरने लगता, ठीक है। तो ये प्रोसेस कई बार हुआ। उसके बाद वो क्या देखता है, he saw that he was flying. वो क्या देखता है कि जैसे वो पंख फड़फड़ाता है, he saw that he was flying, कि वो उड़ रहा है, ठीक है। जैसे वो अपने पंख फड़फड़ाता है वो उड़ रहा है, and not falling, falling means होता है गिरना, और वो गिर नहीं रहा है। जैसे ही वो पंख, तो एक क्या मतलब उसे एक आइडिया मिल गया कि मैं ऐसे ऐसे कर रहा हूँ, पंख फड़फड़ा रहा हूँ तो मैं ऊपर की ओर उठ रहा हूँ, और जब पंख जो है स्टॉप हो जा रहे हैं, नहीं फड़फड़ा रहे हैं, तो वो फिर मैं नीचे गिर जा रहा हूँ, ऐसा करके। तो ऐसा करते करते क्या होता है, हिज फियर वाज गॉन, उसका जो भय था वो चला जाता है, ठीक है, his fear was gone.
His parents, his brothers and his sister. अब क्या करते हैं, उसका डर तो चला गया, उसके जो पेरेंट्स थे, मम्मी पापा, उसके दोनों भाई एंड हिज सिस्टर और उसकी बहन एनकरेज्ड हिम टू फ्लाई, उसे उड़ान भरने के लिए उत्साहित करते हैं, ठीक है, एनकरेज करते हैं कि चलो ठीक है यंग सीगुल, चलो ठीक है, या फिर छोटू बुलाते होंगे मान लीजिए, हाँ छोटू ठीक है चलो बहुत अच्छी उड़ान भर रहे हो, चलो ठीक है और थोड़ा कोशिश करो और थोड़ा दूर उड़ो, ठीक है, ऐसा करके वो काफ़ी उसके उत्साह को बढ़ाया जाता है। और इस प्रकार से हम लोग देखते हैं this was his first attempt to fly, और यही उसकी पहली कोशिश थी, पहला प्रयास था उड़ान के। और इस प्रकार से हम लोग देखें कि यंग सीगुल अपनी पहली उड़ान को भरता है। वही हमें क्वेश्चन में पूछा था describe how the young seagull made his first flight, तो इस प्रकार से young seagull made his first flight, ठीक है, इस प्रकार से यंग सीगुल ने अपनी पहली उड़ान भरी। सो लर्नर्स, आई होप आपको ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर पसंद आया होगा। For the next video please stay connected with our channel EDUWIZ PAWAN and please like share subscribe our channel. Thank you.